Welcome back to StarGlexe Channel guys तो आज हम बात करेंगे कि University Gold Medalist होना क्या होता है और University Gold Medal किसे मिलता है इसकी Eligibilities क्या होती है और इसके Benefits क्या होता है कैसे आप University Gold Medalist बन सकते है तो सबसे पहले हम बात करेंगे University Gold Medalist होता क्या है University Gold Medalist वो student होता है जो student अपने batch का टॉपर रहा हूँ, टॉपर इंदासेंस जिसने फर्स्ट रैंक लिया हूँ, अब फर्स्ट रैंक ऐसे नहीं किलाएगा, अगर मालो आप मास्टर्स में है इस वक्त, वैसे तो ये बैचलर्स में मिलता है, बर चलो हम मास्टर्स की बात करते हैं, आपने किसी यूनिवर्सटी या दोनों इयर्स की मिलाकर, और आप पूरी क्लास में उसमें टॉप कर जाते हैं, आप फर्स्ट रैंक होलडर होते हैं, तो आप गोल्ड मेडलिस्ट कहलाते हैं, अपनी यूनिवर्सटी के, आपको पूरे बैच में टॉप किया है, तो आप गोल्ड मेडलिस्ट हैं, अप 10 बच्चों का होना चाहिए अगर आप 10 बच्चों से कम में टॉप करते हैं माल यह 10 बच्चे नहीं यह 9 है 8 है 7 है 10 से नीचे है बच्चों की strength और उसमें अगर आप टॉप करते हैं तो आपको एक merit certificate मिलता है तो आपको gold medal नहीं मिलता gold medalist होने के लिए आपकी class में या batch में total 10 या 10 से जादा बच्चे होने compulsory है जिस भी university है या मैं आप पढ़ रहे हैं और दूसरी बात आती है कुछ बच्चे बोलते हैं कि हमने college में top किया है अपने तो क्या हम gold medalist हो गए हैं नहीं अगर आप अपनी graduation या फिर यू किन से आप अपनी post graduation किसी college से कर रहे है जो किसी university से affiliated है तो आप खुछ सोचिए उस university से मान लीजे ऐसे 10 colleges और affiliated है आपकी college की तरह 10 colleges और affiliated है जो उस university के अंडर आते हैं तो उन 10 colleges में भी वो subject होगा जो subject आप पढ़ रहे हैं वहाँ के बच्चे भी होंगे उन्होंने भी college में अपने top किया होगा तो अगर आप उन सभी बच्चों में उन सभी colleges के toppers में topper निकलते हैं उन सभी से आपकी ज़्यादा percentage आती है आप अपनी university के topper कहलाएंगे तो आप अपनी university के gold medalist कहलाते है अगर कोई university ऐसी जिससे कोई और college affiliated है नहीं सिर्फ उनिवरसिटी ही है उसके under colleges नहीं आते और आप उस university में minimum 10 बच्चों के batch में top कर जाते है तो भी आप gold medalist कहलाते है तो यह आपकी eligibility है कि minimum 10 बच्चे आपको उस batch में चाहिए अपने subject के 10 बच्चे चाहिए तभी आप उसमें topper कहलाते है अब इसमें होता है क्या होता है how to be one आप कैसे gold medalist बन सकते तो देखिए ऐस सच तो कोई आपको रास्ता नहीं बता सकता कि आप gold medalist कैसे बन सकते है उसके लिए तो आपको खुद ही पढ़ना पड़ेगा studies करनी पड़ेगी अपनी assignments, presentations, seminars जो भी होगा आपके subject related वो सब आपको करना पड़ेगा project work होगा like masters वालों के लिए project works होते है practicals होते है science subject में तो आपको वो सारे खुद से करने है और यह ऐसा नहीं है कि सिर्फ science वाले ही gold medalist होते है arts, commerce हर field में gold medalist होता है तो आपको अपने attendance, अपने presentations, seminars, assignments exams, जो भी आप mid terms देते हो उन सब में अच्छा आपको क्या है response देना है, आपको अच्छे marks लेकर आने है अच्छे percentage लेकर आनी है तो ही आप last में at the end आपको पता, यह जो top कोन करता है, जो पढ़ते है, जो करते है जो active रहते है, ग्लास में वहीं top करते है, तो आप end में gold medalist की तरह, अपने university की gold medalist की तरह निकल सकते, जहां आपको university facilitate करती है with a gold medal और एक rank certificate, तो कि बहुत बड़ी बात होती है, किसी भी student के लिए, उसके career में gold medalist होना, उसके student life में gold medalist बनना और इसके अलग-अलग benefits होते है, तो सबसे वेले था हम benefit की बात PhD के लिए कर लेते हैं अब देखो, जो master's कर रहा है of course, कई चाहते है कि research work करे, आगे PhD करे अब कई बार होता है कि हम जो national level exams है like net के लिए आता है, net share of exams आते है, चाहे वो UGC है, चाहे वो CSIR है science field है, non science field है उस सारे चाहते है कि उन्हें भी क्या है, आगे fellowship मिले, PhD करने के लिए तो generally यह सिर्फ यहाँ science वालों की मिल सकती है, inspire fellowship बिलकुल net jrf में जो आपको fellowship मिलती है, science वालों को उसी कही equivalent आपको fellowship, inspire fellowship मिल सकती है, वी without giving any examination, कोई भी आपको exam नहीं देना है, जस आपको form fill करना है और जो भी उसकी requirements है, आपको वो करना है, आप इस पे videos देख सकते हैं आपको videos मिल जाएगी, काफी videos पहले की बना रखे हैं, और अगर आप चाते हैं, मैं inspire fellowship पे एक video बना हो, आप link नीचे comment section में लिख सकते हैं, तो आपको वो benefit मिलता है, तो ये अलग वो होता है, कि आप gold medal मिला है, आपको नीचे comment section अपना question छोड़ सकते हैं, अगर आपको अच्छे लगी, like करें, subscribe करें, and share करें, और हाँ, all the very best जो अभी अपने master's में हैं, या bachelor's में हैं, अभी भी मौका है, आप gold medalist बन सकते हैं, study heart, thank you so much for watching